दोस्तो नमस्कार जै मातादी आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आजकल ये टोने टोटके वाले बहुत से लोग घूम रहे हैं जो आपका काम तो बिगाड़ते ही हैं बलकि आपसे पैसे भी लूटते हैं ऐसे लोगों से आप सावधान रहे हैं हम आपसे यही कहना चाहते हैं और हम जो आपको उपाए बताएंगे या हम जो मंत्र आपको बताएंगे वो सिद्ध उपाएं हैं दोस्तो और सिद्ध मंत्र हैं वो हमारे गुरूजी ने बड़ी ही तपस्या और साधना करके उन मंत्रों को प्राप्त किया है जो हम आप लोगों से शेयर करते हैं और आपकी समस्या सुल्जाते हैं जी हाँ, आजकल हर तरह की समस्या हमारे जीमन में हैं दोस्तों घर में शांती नहीं है, क्लेश है कोई जमीन जायदात का मसला फसा हुआ है, जो आगे बढ़ ही नहीं रहा है कोट कचेरी के चक्कर लगाते हम ठक चुके हैं दोस्तों हमारा केस आगे बढ़ ही नहीं रहा है या फिर बेटा माबाप से रूड़ गया है और दूर चला गया है वापस ही नहीं आ रहा है माब आपको पता भी नहीं कि कारण क्या है इन सब समस्याओं का इलाज हमारे पास है दोस्तो हम बहुत ही सरल और सीधे उपाए आपको बताएंगे और ऐसे मंत्र आपको बताएंगे जिनका जाब करने से आपको अपनी किसी भी समस्या से निजात मिल सकती है दोस्ति आज मैं उन व्यक्तियों के बारे में बात करना चाहता हूँ जो जॉब कर रहे हैं लेकिन उनकी तरक्की नहीं हो पा रही है जी हाँ एक बहुत ही सिंपल और आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा जिसके करने से आपको तरक्की का लेटर एक महीने के घितर मिल जाएगा दोस्ति जी हाँ हमारे बहुत से भाईयों ने इसका लाब उठाया है बहुत सी बहनों ने इसका लाब उठाया है और हम चाहते हैं कि आप भी इस उपाय का लाब उठाएं तो आईए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हम किस-किस सामगरी को यूज करके ये उपाय कर सकते हैं और जौब में तरक्की पासकते हैं तो दोस्तों इस विधी के लिए हमें चाहिए पांच आम के पत्ते एक नारियल एक सफेद कपड़ा और उसको बांधने के लिए कलावा इन पांच पत्तों पर आपको ओम लिखना है पांचों पत्तों पर आपको ओम लिखना है ओम लिखकर पांचों पत्तों पर आपको ओम लिखना है और एक मंत्र है जो साथ-साथ आपको बोलना है दोस्तों मंत्र कर साथारन मंत्र नहीं और यह औम लिखते वक्त आपको उस मंत्र का जाप करना है दोस्तों चों मंत्र हम आपको बताएंगे इंप पांचों पत्तों को रख दीजिए और इसको आप कलावे से अच्छी तरह से बांध दीजिए और इसको आप कलावे से बांध कर और उस जगह पर रख दीजिए जहां पर आप काम करते हैं जिस computer table पर आप काम कर रहे हैं उस अपने जगह पर उसके corner में आप इसको रख दीजिए और मंतर का उच्छारण हम रोज करें वो मंतर हम आपको बताएंगे दोस्तों ये कोई साधरन मंतर नहीं है मैं आपको ऐसे यहां पर नहीं बता पाऊंगा क्योंकि ये मंतर व्यक्ति विशेश को उसकी राशी के और उसके नाम के अनुसार ही प्राप्त होता है जो हमारे गुरुजी आपसे सला मश्वरा करने के बाद ही बता पाएंगे जी हां तो इस तरह से ये सरल विदी करने से आप अपनी नौकरी में बहुत जल्द तरक्की पा सकते हैं दोस्तों तो देखा दोस्तों, कितना सरल उपाय हमने आपको बताया अपनी नौकरी में तरक्की पाने का, बहुत ही आसानी से किया जा सकता है ये उपाय, सिर्फ आपको आम के पांच पत्ते लेने हैं, एक नारियल लेना है, और एक सफियत कपड़ा लेना है, और इसको अपने टेबल पर रख देना है, जी हां, बहुत ही सरल उपाय है, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई भी समस्या आ रही है, या किसी भी तरह की शंका आपके दिमाग में है, तो आप हमारे ये स्क्रीन पर आये हुए, नीचे जो नंबर आ रहे हैं, उन पर हमारे ML गुरूजी से संपर कर सक रखते हैं किसी भी वक्त बे जिजक जी हां, और वो आपकी हर समस्या का समाधान करेंगे, और वो मंत्र भी आपको आपके नाम और आपकी राशी के अनुसार बताएंगे, जिसका उचारन आपको इन पत्तों पर ओम लिखते हुए करना है, और इसको अपनी टेबल पर रख रखते हुए जिस मंतर का उचारन आपको करना है, जिस मंतर का जाप आपको करना है, वो मंतर हमारे ML गुरुजी आपको जरूर बताएंगे दोस्तों, और हम चाहेंगे कि आपको अपनी नौकरी में जल्द से जल्द तरक के मिले और आप भी सब्ध पूरवक अपना जaldo ब् अतीद करने है चामाता दी दोस्तों